Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम बात करेंगे ये जो वैकेंसीज निकली हैं ये पीएससी PSPCL यानी Punjab state power corporation limited में निकली है। यहाँ पे जो वैकेंसीज है ग्रेजुएट एंड टेक्नीशियन अप्रेंटिस की अप्रेंटिसशिप की निकली हुई है सेशन 2023 एंड 24 के लिए। तो यहाँ पे इन्होंने ऑनलाइन एप्लीकेशन की रिसीविंग स्टार्टिंग डेट दे रखी है 20 जनवरी 2023 से स्टार्ट हो चुकी है। उसकी जो लास्ट डेट रहेगी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की 20 मार्च 2023 है। यहाँ पे इन्होंने बता रखी है कि PSPCL के लिए जो भी यहाँ पे ऑनलाइन मोड से ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म रहेंगे from degree and diploma holder के लिए पास ड्यूरिंग जिन्होंने अपने 2020, 21 या 22 में किया हुआ है उनकी जो वन ईयर की ग्रेजुएशन या तो वो ग्रेजुएट या टेक्नीशियन अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग कर सकते हैं, जैसे कि उनके अकॉर्डिंग रहेगा। यहाँ पे इन्होंने ब्रेकेज वाइज बता रखी है क्या क्या रहेगा कि यहाँ कौन सी कैटेगरी में कितनी है। जैसे यहाँ पे इंजीनियरिंग ग्रेजुएट अप्रेंटिस की बता रखी है, टोटल जो सीट्स हैं 106 है, 64 आपकी अनरिजर्व में रहेगी, 27 आपकी रहेगी एससी में, 11 आपकी रहेगी ओबीसी में, पीडब्ल्यूडी में आपकी रहेंगी टोटल 4। और यहाँ पे इन्होंने इसी के ही बता रखे, यानी आपकी ये जो है ये ग्रेजुएट अप्रेंटिस की है, डिग्री इन एनी स्ट्रीम, उसमें टोटल जो है 36 है, 22 आपकी रहेगी अनरिजर्व में, 9 आपकी रहेगी एससी में, 4 आपकी रहेगी एसटी में एंड 1 आपकी रहेगी पीडब्ल्यूडी कैटेगरी में। नेक्स्ट में दे रखिए टेक्नीशियन अप्रेंटिस की टोटल 297 है, 181 आपकी रहेगी अनरिजर्व में, 74 रहेगी आपकी एससी में, 30 आपकी रहेगी ओबीसी में एंड 12 आपकी रहेगी यहाँ पे पीडब्ल्यूडी में। सॉरी, ये जो मैंने यहाँ पे बताई थी ये 4 आपकी जो है ओबीसी कैटेगरी में है। देन यहाँ पे देख लें टोटल जो वैकेंसीज है यहाँ पे जनरल कैटेगरी की दे रखी है 267, एससी कैटेगरी दे रखी है 110 एंड ओबीसी कैटेगरी की दे रखी है 45 एंड पीडब्ल्यूडी की दे रखी है 17। और यहाँ पे लिखे कि जो ओनली पंजाब रेजिडेंट या फिर जिनके पास पंजाब के डोम्स वही अप्लाई कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे लिखे कि जो रिजर्वेशन वगैरह है वो सिर्फ पंजाब के कैंडिडेट के लिए ही रहेगा। All category are required to produce लिखे कि उन्हें अपना जो भी अपना पंजाब डोमिसाइल जो इशू हुआ हो 1 जनवरी 2023 के बाद, तो आपने वही इसके लिए कर सकते हैं। यहाँ पे लिखे कि पीस पे अगर वो ये जो वैकेंसीज है टेंटेटिव है, ये घट भी सकती है एंड बढ़ भी सकती हैं। कैंडिडेट को लिखे कि आपने जिस भी कैटेगरी में आप अप्लाई करना चाह रहे हैं आपने अपने ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म में वही भरना है अपने अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंग। और अगर आप किसी कैटेगरी में भरे तो आपके पास रेलिवेंट सर्टिफिकेट होना चाहिए। कैटेगरी अगर आपने एक बार भर दिया तो उससे कोई भी चेंजेस नहीं किया जा सकता। यहाँ पे लिखे कि अगर उन्होंने कोई भी रॉन्ग कैटेगरी भरी है तो उनको रिजेक्ट फॉर्म वगैरह रिजेक्ट कर दिया जाएगा, बट वो इसके साथ कुछ अटैच कर रहे हैं तो। देन यहाँ पे लिखे पीडब्ल्यूडी वालों के लिए आप वैसे इन्होंने बता दिया था कि कितने परसेंट की है। देन यहाँ पे रिजर्वेशन बता रखे एस सी एस टी वाले के लिए, वो आपको ऊपर बताया था कि क्या क्या रहेगा। और अगर कोई भी कैंडिडेट यहाँ पे एस सी या ओबीसी या पीडब्ल्यूडी के लिए उसके रिजर्वेशन के अगेंस्ट अप्लाई करना चाह रहा है तो उनके पास रेलिवेंट सर्टिफिकेट होने चाहिए। और जब भी उन्हें डॉक्यूमेंट चेकिंग के लिए बुलाया जाए तो उन्हें अपने जो डॉक्यूमेंट है वो सर्टिफिकेट है वो वहाँ पे प्रोड्यूस करने होंगे। असेंशियल क्वालिफिकेशन के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे लिखे जो ग्रेजुएट अप्रेंटिस है उनकी जो डिग्री है वो होनी चाहिए इंजीनियरिंग में या फिर टेक्नोलॉजी में किसी भी स्टेचुरी यूनिवर्सिटी से, या फिर डिग्री उनकी इंजीनियरिंग या टेक्नोलॉजी में होनी चाहिए किसी भी जो भी उनका रहेगा। ग्रेजुएट एग्जामिनेशन जैसे graduate of general stream such as B A, B com या बी एस सी की होनी चाहिए। टेक्नीशियन अप्रेंटिस की दे रखी है, डिप्लोमा की होनी चाहिए इंजीनियरिंग में या फिर टेक्नोलॉजी में, कोई भी स्टेट काउंसिल या फिर board of technical education establish हुए वो भी स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा हो। इसके अलावा डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग में क्या होना चाहिए, टेक्नोलॉजी में यूनिवर्सिटी के द्वारा ग्रांटेड हो। देन यहाँ पे उन्होंने दे रखे हैं कि अप्लाई कैसे करना है। अगर कोई भी कैंडिडेट यहाँ पे इंजीनियरिंग, इंजीनियरिंग ग्रेजुएट या टेक्नीशियन के लिए अप्लाई करना चाह रहा है तो उन्हें सबसे पहले ये जो पोर्टल दे रखे है अप्रेंटिसशिप के लिए, यहाँ पे आपको अपना एनरोलमेंट करना होगा। वहाँ से आपको एनरोलमेंट नंबर वगैरह वहाँ से जाके अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी आपको यहाँ पे फीस पे नहीं करनी है अगर आप इसके लिए अप्लाई कर रहे हैं। तो यहाँ पे उन्होंने बता रखा है for graduate in general stream, जैसे यहाँ पे उन्होंने बता रखा था जनरल स्ट्रीम ये उनके लिए है कि ग्रेजुएट टू रजिस्टर ऑनलाइन। यहाँ पे बता रखा है देर इज नो, तो आपने अपना जो एनेक्सर ए में फॉर्म दिया हुआ है वो भरना है और उसके साथ जो भी आपके डॉक्यूमेंट रहेंगे उनको सेल्फ अटेस्टेड करके ये जो एड्रेस दिया हुआ है आपको P S P C L Patiala, इस एड्रेस पे अगर आप चाहे तो बाय हैंड सबमिट कर सकते हैं, अगर आप चाहे तो रजिस्टर्ड पोस्ट भी कर सकते हैं। देन यहाँ पे दे रखे है एप्लीकेशन फॉर्म की जो लास्ट डेट रहेगी पाँच बजे से पहले पहले आपने जो इन्होंने दे रखी है उसमें पहुंच जाना चाहिए। अगर आपका एप्लीकेशन लास्ट डेट के बाद उसे एंटर नहीं किया जाएगा। देन यहाँ पे इन्होंने बता रखी है ग्रेजुएट अप्रेंटिस के लिए अगर आपने यहाँ पे ग्रेजुएट या उसके इक्विवेलेंट कोई भी स्टडी करी इंजीनियरिंग या टेक्नोलॉजी स्ट्रीम में आपको नाइन थाउजेंड पर मंथ पे किया जाएगा। अगर आपने डिग्री कर रखी है स्ट्रीम में जैसे ग्रेजुएट या उसके इक्विवेलेंट कोई भी जनरल स्ट्रीम जैसे बी ए, बी कॉम या बी एस सी, तो आपको नाइन थाउजेंड किया जाएगा। अगर आप टेक्नीशियन अप्रेंटिस के लिए कर रहे हैं तो एट थाउजेंड किया जाएगा। इसके अलावा आपको नॉलेज पंजाबी की नॉलेज होनी चाहिए, सही है, असेंशियल रहेगा सभी कैंडिडेट के लिए। यहाँ पे लिखे उन्होंने अपनी मैट्रिकुलेशन या उसके इक्विवेलेंट कोई भी स्टडी में पंजाबी जरूर पास की होनी चाहिए। और अब ये जो सब काउंट किया जाएगा ये एप्लीकेशन की लास्ट डेट तक काउंट किया जाएगा। देन यही यहाँ पे उन्होंने बता रखा है जो मिनिमम एज है वो आपकी एटीन ईयर्स तक होनी चाहिए। एज आपकी जो काउंट की जाएगी वो एक अप्रैल दो हज़ार तेईस तक काउंट की जाएगी। और जो सिलेक्शन रहेगी वो प्योरली जो है मेरिट बेसिस पे रहेगी, यानी जो कैंडिडेट ने अपने डिग्री या डिप्लोमा में जो मार्क्स सिक्योर किए हैं उसके बेसिस पे रहेगी। और जब भी आपको बुलाया जाएगा डॉक्यूमेंट चेकिंग के लिए तो आपको अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके आने होंगे, सर्टिफिकेट लेके आने होंगे और आपने जो भी अपनी ऑनलाइन एप्लीकेशन वहाँ फॉर्म फिल करेंगे आपने अपनी ओरिजिनल आईडी ही भरनी है, जो वहाँ पे आपने अपनी वैलिड ईमेल आईडी ही भरनी है। तो यही यहाँ पे इन्होंने दे रखे कि क्या क्या रहेगा। ऑफर ज्वाइनिंग यहाँ पे बता रखा है आपकी जो भी उसकी अवेलेबिलिटी रहेगी उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे भी सीट्स वगैरह मिल जाएंगी जो सी कैटेगरी में रहेगी। देन यहाँ पे बता रखा है आपकी जो वन ईयर की रहेगी, अगर आप इसमें कोई भी आपकी जस्ट ये जो अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग है आप इसमें कोई भी जॉब या अपॉइंटमेंट के लिए किसी तरह का इंश्योर नहीं कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी डिफिकल्टी आ रही है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म करने से रिलेटेड तो आप इस पर ईमेल कर सकते हैं, अगर आप चाहे तो यहाँ पे फ़ोन भी कर सकते हैं। देन यहाँ पे एनेक्सर वन दे रखा, एनेक्सर ए वन में इन्होंने जैसे बताया था अगर यहाँ पे ग्रेजुएट ऑफ जनरल स्ट्रीम किसी में अप्लाई करना चाह रहे हैं तो आप यहाँ से जाके एनेक्सर ए में कर सकते हैं, I want to apply. Then यहाँ पे माई डिटेल्स आर अंडर, तो यहाँ पे आपने अपनी सेल्फ अटेस्टेड फोटोग्राफ पेस्ट कर देनी है। यहाँ कैंडिडेट ने अपना नेम लिख देना है, जो भी उनका नेम है अपना कैपिटल लेटर्स में।
यहाँ पे उनके फादर का नेम आ जाएगा। यहाँ पे उनकी क्वालिफिकेशन आ जाएगी, जो भी उन्होंने कर रखी है, जैसे उन्होंने डिग्री कर रखी है कौन से स्ट्रीम में, वो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। बीएससी है तो वो बीएससी लिख सकते हैं। रेजिडेंटल एड्रेस आ जाएगा, आपने अपना जो रेजिडेंटल एड्रेस लिखना है, जो भी आपका रहेगा वो आपने करेक्ट लिखना है विद पिन कोड के साथ। यहाँ पे आपका आधार नंबर आ जाएगा। यहाँ पे आपने अपना एक वैलिड मोबाइल नंबर लिख देना है जो वैलिड हो। यहाँ पे आपकी ईयर्स ऑफ ग्रेजुएशन कितने उसमें की है आपने लिख देने हैं, थ्री इयर्स तो आपका जितने भी आपने इसमें समय में की होगी वो आप लिख सकते हैं। देन अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस है तो वो लिख सकते हैं। आप अपना बैंक अकाउंट नंबर एंड अपनी पर्सनल ईमेल आईडी जो वैलिड हो वो लिख सकते हैं। यहाँ पे आपने अपने कौन कौन से डॉक्यूमेंट जो है इसके साथ सेल्फ अटेस्टेड डॉक्यूमेंट वो अटैच किए वो आप यहाँ लिख सकते हैं। यहाँ पे कैंडिडेट ने अपने जो है सिग्नेचर कर देने। यहाँ आपकी अपनी पर्सनल ईमेल आईडी आ जाएगी, यहाँ बैंक अकाउंट नंबर आ जाएगा, यहाँ आपका वर्क एक्सपीरियंस आ जाएगा, ये आपका आ जाएगा। अगर आप यहाँ पे apprenticeship training graduate of general stream के लिए अप्लाई कर रहे हैं, जैसे यहाँ पे इन्होंने दे रखा था graduation degree in any stream general stream ये थी आपकी, तो आप इसके लिए कर सकते हैं। ये आपकी ये वाला स्ट्रीम है, इसमें आपको जो अपना एप्लीकेशन फॉर्म है वो यहाँ पे इन्होंने बताया था कि एनेक्सर ए में जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके साथ साथ आपने अपने डॉक्यूमेंट की सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी ये जो यहाँ पे हाईलाइट कर देती हूँ, इस एड्रेस पे आपने अपनी जो एप्लीकेशन जो दे रखे है P S P C L Patiala, इस एड्रेस पे आपने अपना एप्लीकेशन फॉर्म सेंड करना है। अगर आप चाहे तो बाय हैंड भी कर सकते हैं या फिर चाहे तो बाय रजिस्टर्ड भी कर सकते हैं। ऑफिस में जो है लास्ट डेट इन्होंने जैसे यहाँ पे बता रखी है कि 20 मार्च 2023 से पहले पहले आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है इस एड्रेस पे पहुंच जाना चाहिए। ये जो एड्रेस है यहाँ पे, ये जस्ट यहाँ पे एक बार मैं आपको दोबारा बता देती हूँ, ये जो है सिर्फ ऑफलाइन मोड से जो भेजना है for graduate in general stream. बाकी इंजीनियरिंग ग्रेजुएट एंड यहाँ पे जो टेक्नीशियन के लिए अप्लाई कर रहे हैं उन्होंने जो पहले यहाँ पे दे रखे है, यहाँ पे जाके आपको एनरोल करना पड़ेगा, वहाँ से जाके आप ऑनलाइन अप्लाई खुद डायरेक्ट ही कर सकते हैं। यहाँ पे उन्होंने सारी डिटेल्स बता रखी है। इसके अलावा यहाँ पे आपको कोई भी फीस पे नहीं करनी है।
यदि आपको इससे रिलेटेड और अधिक जानकारी चाहिए तो आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। यदि आपकी इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर। इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।